हेलो दोस्तों, आप सभी से बात करेंगे यहाँ पर प्रिंस पाइप के बारे में। इस कंपनी के आज यहाँ पर क्वार्टर वन के रिजल्ट अनाउंस हो चुके हैं और कंपनी ने सभी को दोस्तों चौंका दिया। जितना एक्सपेक्टेशन था उतना अच्छा परफॉर्मेंस किया है या नहीं वो यहाँ पर हम समझेंगे। और काफ़ी लोग इसमें इंटरेस्ट दिखाना चाहते हैं क्योंकि इस कंपनी के फंडामेंटल बहुत ही स्ट्रांग है, तो कंपनी के रिजल्ट भी उतने अच्छे प्रेजेंट किए गए हैं क्या, वो भी यहाँ पर हम देख लेते हैं। जिनके पास क्वांटिटीज़ अवेलेबल है उन सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ यहाँ पर आ चुकी है। तो चलिए देख लेते हैं डिटेल्स। पहले मैं प्रिंस पाइप के अंदर कोई बड़ी अनाउंसमेंट हुई है क्या वो बता देता हूँ। देखिए, अनाउंसमेंट के अंदर हमें देखना क्या चाहिए कि कंपनी डिविडेंड वगैरह दी है क्या, कोई फंड रेजिंग का या यहाँ पर कोई अदर डिसीजन लिया गया है क्या, बट यहाँ पर हमें वैसा कुछ देखने को नहीं मिला है। डायरेक्टली आप यहाँ पर हम रिजल्ट के बारे में बात कर लेते हैं। कंपनी के रिजल्ट के जो फिगर्स है इन मिलियन में प्रिंस पाइप के, और यहाँ पर कोई भी मेंशन नहीं किया गया दोस्तों। नोट करना चाहिए अपनी इस बात को कि स्टैंडअलोन या कंसोलिडेट ऐसा बोलकर मेंशन यहाँ पर नहीं है। तो चलिए पहले बात करते हैं इस कंपनी के टोटल रेवेन्यू के बारे में। कंपनी रेवेन्यू कैसे जनरेट कर रही है वो भी देख लेते हैं। प्रिंस पाइप ने रेवेन्यू डबल कर दिया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। जून महीने में 2021 को जो कंपनी 3328 जो मिलियन में कमाई कर रही थी वो बढ़कर देखिए 6053 मिलियन हो चुकी है 2022 में जून महीने के रिजल्ट में। तो कंपनी का धमाकेदार इंप्रूवमेंट हमें जो ईयरली बेसिस पर देखने को मिलता है। एंड आप यहाँ पर कंपेयर कर सकते हैं, देखिए जो पिछले क्वार्टर में मीन्स क्वार्टर फोर के रिजल्ट में कंपनी ने 9013 जो मिलियन में कमाया था रेवेन्यू, वो हमें थोड़ा डाउन जाते हुए नजर आ रहा है 6053 मिलियन में है। तो कंपनी ईयरली बेसिस पर बड़ी इंप्रूवमेंट प्रिंस पाइप करते हुए नज़र आ रही है, बट क्वार्टरली बेसिस पर नहीं। तो आप टोटल एक्सपेंसेस की भी बात करें तो कंपनी के एक्सपेंसेस हमें इम्प्रूव नज़र होते हुए आ रहे हैं, बोल तो यहाँ पर पूरी तरीके से इम्प्रूवमेंट में देखने को मिल रहे हैं। और आप देख भी सकते हैं कि पिछले साल कंपनी का जो एक्सपेंसेस था वो 3079 मिलियन था, वो यहाँ पर बढ़कर 5832 मिलियन हो चुका है। एंड आप क्वार्टरली बेसिस पर देख सकते हैं तो क्वार्टरली कोई बड़ी इंप्रूवमेंट नहीं है, 7856 से यहाँ पर 5832 है। तो कंपनी के एक्सपेंसेस भी क्वार्टरली बेसिस पर डाउन है बट ईयरली स्ट्रांग है। आप बोलेंगे सर एक्सपेंसेस क्यों देखने चाहिए? एक्सपेंसेस मीन्स कंपनी का खर्चा बढ़ रहा है तो इसका मतलब है कंपनी आगे भी बढ़ रही है। खर्चा जहाँ का वहाँ रहा बोले तो कुछ भी उसमें इम्प्रूवमेंट नहीं रही तो मतलब है कि कंपनी कहीं पर भी नहीं जा रही। आप इसके नेट प्रॉफिट की बात कर लेते हैं फॉर द पीरियड, मैं आपको बता भी देता हूँ, देख लीजिए कंपनी के नंबर में बहुत बड़ा यहाँ पर डिफरेंट आ चुका है, बोल तो हमें देखने को मिल भी रहा है। नेट प्रॉफिट के अंदर कंपनी कमा रही थी कितना, आफ्टर टैक्स के बाद की बात कर रहा हूँ मैं, बोले तो टैक्सेस वगैरह डिडक्ट होने के बाद कंपनी के पास 177 मिलियन में नेट प्रॉफिट था, वो घटकर 160 मिलियन हो चुका है। तो ईयरली बेसिस पर कंपनी डाउन ही देखने को मिली है। एंड ये देखिए पिछले क्वार्टर में क्वार्टर फोर के रिजल्ट में 882 यहाँ पर मिलियन में इसका नेट प्रॉफिट था और इस बार देखिए कितना है। तो बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से गिरावट हमें देखने को मिल रही है कंपनी के यहाँ पर इम्प्रूवमेंट के अंदर, जो भी होनी चाहिए वैसी नहीं है। टोटल कंपरेसिव के बारे में भी आप देख सकते हैं, वहाँ पर भी सेम सिचुएशन आपको यहाँ पर नज़र ही आ जाएगी। ये मैं आपको बार-बार चीज़ें रिपीट कर रहा हूँ इसलिए कि आप समझ सके। इतना हम स्लो जो बातें सुन रहे हैं क्यों, क्योंकि हमें पता चले कि एक्चुअल कंपनी कहाँ पर डाउन है और किस तरीके से हमें यहाँ पर कंपनी के अंदर पूरा परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। अब देखिए इसके ईपीएस की बात करें तो अर्निंग पर शेयर भी आपको नज़र आएगा, बहुत ही स्लो चल रहा है। ईयरली बेसिस पर उतना कोई बदलाव नहीं, बट क्वार्टरली बेसिस पर तो बहुत ही बड़ा बदलाव है। क्वार्टरली बेसिस पर क्यों, क्योंकि देखिए एट का यहाँ पर जो आठ का जो पी था वो यहाँ पर वन पॉइंट फोर फाइव का ही हो चुका है। तो बहुत ही कम कंपनी का पी रेशो है, सॉरी यहाँ पर अर्निंग पर शेयर रेशो है वो बहुत ही कम है। अब यहाँ पर हम इसके कंसोलिडेटेड वगैरह रिजल्ट है क्या देखें तो कोई भी नहीं है। देखिए कंसोलिडेटेड रिजल्ट नहीं है ना यहाँ पर स्टैंड अलोन, ऐसा कोई भी मेंशन नहीं किया उन्होंने, डायरेक्टली रिजल्ट प्रेजेंट कर दिए हैं। यहाँ पर दोस्तों प्रिंस पाइप के बारे में और डिटेल देखें तो एक कंपनी बहुत अच्छी तरीके से बिजनेस तो कर कर दिखाती है और बिजनेस के एडवांटेज भी इसके पास है, बट उतना हो सके जो ऐसे कि हमें एक्सपेक्टेशन था उतना यहाँ पर बेनिफिट्स और भी कमा नहीं पाई। इसके पास 750 प्रोडक्ट है, रेंज अच्छी है और मैंने बताया भी था कि इन्फ्लेशन का आपको असर ज़रूर यहाँ पर कंस्ट्रक्शन बिजनेस पर देखने को मिलेगा और वो हमें यहाँ पर पूरी तरीके से इम्प्लीमेंटेशन में भी देखने को मिल रहा है। बोले तो पूरा यहाँ पर हम देख भी पा रहे हैं। मैन्युफैक्चरिंग यूनिट इनके साथ है और यहाँ पर जो इनके पार्टनर्स है वो भी अच्छे खासे हैं। बिजनेस इसका स्ट्रांग है, इसमें कोई शक नहीं, खाली हमें समय देना पड़ेगा। अभी भी आप लॉन्ग टर्म की जर्नी देखेंगे तो स्टॉक डाउन यहाँ पर पोजीशन में ही चल रहा है और अभी भी तीस परसेंट के करीब हमें डिस्काउंट में ऑलरेडी मिल रहा है और इसने बहुत बड़ी तेज़ी दिखाई थी। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं एक टाइम पर डेढ़ सौ, सौ रुपये पे मिलने वाला शेयर छः सौ, सात सौ तक, आठ सौ तक और नौ सौ तक भी इतना लंबा परफॉर्म किया है इसने। तो इसलिए आपको ऐसा प्रेशर देखने को मिलेगा और अभी ऐसे रिजल्ट की वजह से भी तो गिरावट में मिल जाए, मैं आपको कहूँगा इसमें आपको जब खरीदारी करनी चाहिए वो लेवल मैं आपको बताता हूँ। देखिए कम से कम आपको जो यहाँ पर 500 550 के रेंज में देखने को मिले तो एंट्री ले लेना फ्रेश, और आपके पास हाई वैल्यू से ऑलरेडी है तो आप यहाँ पर कंटिन्यू कर सकते हैं। Thank you so much.